हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? और इस समय सर्दियाँ बहुत तेज़ पड़ने लगी हैं फ्रेंड्स, तो आप सब थोड़ा अपना ध्यान रखिएगा और फूलों का भी मज़ा लीजिएगा, विंटर के खूबसूरत फूलों का। तो आज मैं nursery से जो गुड़हल के प्लांट लाई थी और रोज़ के प्लांट लाई थी, तो उसी को मैं आज repot करने जा रही हूँ फ्रेंड्स। तो सोचा आप सबसे मैं शेयर कर दूँ कि nursery se laye huye plant को हम कैसे लगाते हैं। जब लाल मिट्टी में लगे हुए हो तो उसे भी कैसे लगाते हैं। तो गुड़हल को इस समय अगर nursery से आप लाए तो उसको कैसे लगाइए ताकि आपका प्लांट अच्छे से चल सके, और उसकी सॉइल मिक्सचर कैसे आप बनाइए कि आपके प्लांट में ढेरों सारे फूल और कलियाँ आएँ। तो video अच्छा लगे फ्रेंड्स तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट्स करिए। न्यू है तो प्लीज़ Subscribe my channel. और इधर देख सकते हैं कैलेंडुला में अब मेरे फूल खिलने लगे हैं और गुलदाउदी में तो अब ढेरों सारी ब्लूमिंग भी होने लगी है, काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। देख रहे हैं इधर भी है और कुछ में अभी कलियां हैं तो सब धीरे धीरे खिल रहे हैं। इधर देख सकते हैं, इधर कॉस्मोस पिंक है, इधर सब मैंने रखा हुआ है सारा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कॉस्मोस पिंक है और इसमें पता नहीं क्यों इसकी पत्तियाँ मुड़ सी रही हैं। देखती हूँ एक दिन फंगिसाइड का स्प्रे करूँगी मैं। और बहुत ही खूबसूरत इसके भी फूल लगते हैं। आपको इसमें दो तीन कलर के मिल जाएंगे, पिंक, वाइट, रेड। इस समय सर्दियों में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं जब इनमें ब्लूमिंग होती है। तो इस साल तो मेरे इसके प्लांट ढेर सारे नहीं बना पाई हूँ मैं, क्योंकि सीड ही मेरे नहीं जर्मिनेट हुए। और इधर देख सकते हैं सब मेरीगोल्ड लगा करके मैंने रखा है, तो इनमें भी अब अच्छे से ब्लूमिंग सब स्टार्ट होने वाली है और हो भी रही है। काफ़ी खूबसूरत लगते हैं इसके भी फ्लावर और इसमें खुशबू बहुत अच्छी होती है। तो इधर एक वाइट कॉस्मोस है, यहाँ पर मैं ऐसे ही सीड डाल दी थी तो यहाँ पर भी ये सब अपने आप ही उग गए थे और फूल खिलने लगे हैं यहीं पर। तो फिर चलते हैं फ्रेंड्स हम अपने हिबिस्कस के प्लांट को लगाने। तो ये देखिए, उसके लिए मैंने soil mixture बनाया है। इसमें मेरे पुराने ही garden की मिट्टी है नीचे, ऊपर से मैंने इसमें गोबर की खाद और रखी है और इसी में मतलब एक पार्ट मिट्टी है, सैंड है और गोबर की खाद आधा है पूरा। गोबर की खाद मैंने ज़्यादा रखा है। और इधर ये केले के छिलके को पीस करके मैंने उसको लिया है और फंगिसाइड है और ये सीविड है और चाय पत्ती है और नीम की खली है। तो चाय पत्ती मैंने एक चम्मच लिया है अच्छे से मिक्स करके तब फिर अपने प्लांट को लगाएँगे। और यही सॉइल मिक्सचर मैं रोज़ के प्लांट के लिए भी बनाई हूँ। उसमें मैं थोड़ी सी डीएपी भी डाली हूँ। तो यही मैं अपने प्लांट को लगाने के लिए ऐसे ही सॉइल मिक्सचर बनाई हूँ फ्रेंड्स। और ये छः इंच के मेरे गमले हैं। तो जो मैं nursery से ये प्लांट लाई थी nursery से गुड़हल के तो इसी को मैं लगाऊँगी इसी में। तो ये देखिए तो फिर कैसे लगाते हैं इसको। पहले हम nursery से लाए कोई भी प्लांट तो उसको अपने गार्डन के बीच कुछ दिन, एक हफ़्ते या दस दिन के लिए अपने सभी पौधों के बीच में ही रख दें ताकि उसको अच्छे से सेट हो जाए, पौधों के बीच में घुल मिल जाए प्लांट। फिर उसके बाद ही अपने पौधे को लगाइए, repot करिए। तुरंत लाने के बाद आप repot बिल्कुल भी नहीं करिए, नहीं तो प्लांट थोड़े ख़राब हो जाते हैं। तो इसे आप पहले अपने गार्डन के बीच में सेट होने के लिए कुछ दिन के लिए रख दीजिए। और मैं दस दिन तक के लिए रखी थी, उसके बाद फिर मैं repot कर रही हूँ। तो ये पूरा रेड मिट्टी में लगा हुआ है फ्रेंड्स, लाल मिट्टी में। तो इसकी मिट्टी को मैं निकाल करके नहीं लगा रही हूँ, बस ऐसे ही लगा रही हूँ क्योंकि इसमें विंटर का ज़्यादा ठंड का मौसम है तो गुड़हल के प्लांट में ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना चाहिए, इसके रूट बॉल को बिल्कुल भी नहीं खोलना चाहिए, ऐसे ही लगा दीजिए आप। और जब भी अगर लगाइए मतलब रूट बॉल खोल करके तो आप रेनी सीज़न में लगाइए तो अच्छा रहता है, क्योंकि बारिश का पानी जब मिलता है तो प्लांट बहुत अच्छे से सेट हो जाते हैं, उनके, उन्हें कोई शौक नहीं लगता है, प्लांट ख़राब भी नहीं होते हैं। तो इस समय इसकी मिट्टी को मैं निकाल करके नहीं लगा रही हूँ, बस ऐसे ही लगा रही हूँ। और क्योंकि मैं एक बार और लाई थी ऑरेंज हिबिस्कस, तो उसे मैं पूरी मिट्टी निकाल करके लगा दी थी और उस, उसे मैं बड़ा पॉट दे दी थी, इसलिए शायद वो मेरा प्लांट ही ख़राब हो गया। उसमें अच्छी फ्लावरिंग तो हो रही थी, फिर धीरे धीरे पता नहीं क्यों वो मर गया, ख़राब हो गया। बचाने की कोशिश तो मैं बहुत की, लेकिन बच नहीं पाया। और इसे भी मैं छोटे ही पॉट में इसलिए लगा रही हूँ क्योंकि छोटे पॉट में रहता है प्लांट्स तो अच्छा चलता है, एरेशन इसमें बना रहता है, इसलिए मैं छोटे ही प्लांटर्स में लगा रही हूँ। और आप भी लगाइए तो छोटे ही प्लांटर्स में पहले लगाइए, क्योंकि हाइब्रिड हिबिस्कस है तो इन्हें ज़्यादा बड़ा पॉट की ज़रूरत नहीं होता है, छोटे ही प्लांटर्स में लग जाते हैं अच्छे से, उसी में फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करते हैं। तो बड़ा पॉट हाइब्रिड हिबिस्कस को नहीं देना चाहिए। और छोटे पॉट में रहता है तो एरेशन बना रहता है तो अच्छे से प्लांट की ग्रोथ भी होती है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने लगा करके यहाँ पर रख दिया है और पानी भी डाल दिया है मैंने इसमें।
तो आप जब भी लगाइए तो इसकी मिट्टी इस समय विंटर में बिल्कुल भी हटा करके नहीं लगाइए, नहीं तो प्लांट ख़राब हो जाएंगे। और इधर रोज़ भी मैंने लगा करके यहाँ पर रख दिया है। और ये मैं खुद से ही अपन ये गमले बनाई हूँ, सीमेंट का है, ऊपर से मैंने इसमें वाल पुट्टी का लेप लगाया है घोल करके, मतलब वाल पुट्टी घोल करके इसी पर एक कोट कर दिया और बहुत अच्छा लग रहा है। अभी इसमें पेंटिंग करना है तो अभी बाद में करूँगी, पहले मैंने सोचा कि प्लांट को मैं report कर दूँ, और क्योंकि मुझे ज़्यादा दिन हो गए थे ला करके यहाँ पर रखे हुए। और प्लांटर्स भी मैंने काफ़ी बड़ा बनाया हुआ है। ये बड़ी बाल्टी थी, बाल्टी में ही मैंने इसको बनाया है। काफ़ी मोटा भी है, वज़न भी है, अच्छा है। तो चलते हैं friends, okay bye, happy gardening.